हाय फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको आज तक के डेट के अकॉर्डिंग पूरा सिलसिलेवार ढंग से कंप्लीट डेटा आपके सामने लाया हुआ हूं कि आज के डेट के अंदर टोटल कितने फॉर्म फिलअप हुए हैं। दोस्तों, ये पूरा जेन्युइन डेटा है, आप रजिस्ट्रेशन नंबर भी देख सकते हो इसका। ओरिजिनल लोगों ने जो भी स्क्रीनशॉट भेजा हुआ है ईमेल आईडी पे हमारे, उसके अकॉर्डिंग मैंने सिलसिलेवार ढंग से डेटा को तैयार किया है, एनालिसिस किया है। मेरे भाई, इसके अंदर टोटल पर सीट कंपटीशन कितना है, ये सारा डेटा मैं आपको सभी जोन का यहाँ पे तैयार करके आपके लिए लेकर के आया हूँ, ठीक है। तो वीडियो में धैर्यपूर्वक आप बने रहें, सभी जोन का मैं एकदम सही तरीके से आपको एनालिसिस करके यहाँ पे दिखाने वाला हूँ कि टोटल सीबीटी टू के लिए कितने लोग जाएंगे और यहाँ पे पर सीट कंपटीशन कितना रहने वाला है। दोस्तों, अगर आप रेलवे के अंदर एएलपी, टेक्नीशियन, ग्रुप डी या आने वाले एनटीपीसी की तैयारी कर रहे हो तो मेरे भाई आप किरण पब्लिकेशन का रीजनिंग बुक लगा सकते हो। ये 2024 का एडिशन है जिसके अंदर सतासी सौ पचास प्रश्न दिए गए हैं जो चैप्टर वाइज और टाइप वाइज आपको देखने को मिल जाते हैं। और दोस्तों, इसके अंदर जितने भी रेलवेज के एग्जाम हुए हैं, चाहे फिर वो एएलपी हो, आरपीएफ कांस्टेबल हो, आरपीएफ एसआई हो, junior engineer, group D, NTPC, सारे के प्रश्नों को यहाँ पे सिलसिलेवार ढंग से कवर किया गया है। तो दोस्तों, इसे एक बार आप देख सकते हैं, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा या फिर आप नज़दीकी बुक स्टोर से भी परचेज कर सकते हो। ये बुक दोस्तों आपको मार्केट के अंदर हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल मिल जाएगा। मेरे भाई, जीके जीएस के लिए भी किरण पब्लिकेशन का एक बुक यहाँ पे आप देख सकते हो, काफ़ी बढ़िया बुक है। इसके अंदर आपका ये सामान्य ज्ञान के अंदर उपलब्ध है, ये भी हिंदी इंग्लिश में आपको देखने को मिल जाएगा, जिसके अंदर हिस्ट्री, ज्योग्राफी कंप्लीट पोर्शंस को कवर किया गया है। आप देख भी सकते हो, इतिहास हो गया, आज़ादी के बाद का भारत यानी मॉडर्न हिस्ट्री, भूगोल, उसके बाद आपका संविधान, साथ में आपका सामान्य ज्ञान, ठीक है। चूंकि रेलवेज के अंदर सामान्य ज्ञान का बहुत अधिक महत्व है तो सामान्य ज्ञान को यहाँ पे सिलसिलेवार ढंग से कवर किया गया है। बाकी सभी टॉपिक्स को यहाँ पे आ, कवर किया गया दोस्तों, जो आपके एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, तो इसे आप एक बार परचेस कर सकते हो। ये भी आपको आप नज़दीकी बुक स्टोर में मिल जाएगा या फिर आप चाहो तो ऑनलाइन इसे परचेस कर सकते हो। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। मेरे भाई, सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे सिलीगुड़ी जोन का, ठीक है। देखिए, सिलीगुड़ी जोन की अगर बात की जाए तो 12017 फॉर्म अप्लाई हुआ है, ठीक है, 12017 फॉर्म अप्लाई हुआ है। यहाँ पे दोस्तों 1005 लोग ऐसे होंगे जो सीबीटी टू के लिए जाने वाले हैं, ठीक है। देखिए, आज के डेट के अकॉर्डिंग यहाँ पे पर सीट कंपटीशन जो है वो 12 है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। अगर दोस्तों अगला जोन की बात करें तो अगला जो जोन है वो मुजफ्फरपुर है, ठीक है। मुजफ्फरपुर जोन के अंदर बहत्तर सौ तिरसठ फॉर्म अभी तक अप्लाई हुआ है, ठीक है। वहीं पाँच सौ सत्तर लोग जो हैं वो सीबीटी टू में जाने वाले हैं, ठीक है। अब अगर डिवाइड करें इस डेटा को तो आज के डेट के अनुसार से पर सीट कंपटीशन आपका तेरह देखने को मिल रहा है, ठीक है। तेरह पर सीट कंपटीशन है आज के डेट के अकॉर्डिंग। अगर दोस्तों अगला जोन को देखें तो अगला जोन यहाँ पे आ, यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा। अगला जोन है आपका तिरुवनंतपुरम, ठीक है, तिरुवनंतपुरम के अंदर टोटल 10,714 फॉर्म अप्लाई हुए हैं और आज के डेट के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो पर सीट कंपटीशन है देखिए 10 है, ठीक है, यानी 1050 लोग सीबीटी टू में यहाँ पे जाने वाले हैं। तो थोड़ा सा सेफ है, लेकिन यहाँ पे अगर आप गौर करोगे तो ओबीसी एससी एसटी के लिए सीट कम है। यदि आप यूआर से हो तो यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो, जा सकते हो, ठीक है। और किन्हीं का अगर कास्ट भी नहीं है, नहीं बना है, तो भी आप ओबीसी एससी एसटी वाले भी यूआर से कंसीडर एक बार आप कर सकते हो, ठीक है। अगला देखिए, अगला जो जोन है दोस्तों यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा पटना जोन, ठीक है। अब भाई पटना जोन की बात की जाए तो नौ हज़ार छः सौ पंचानवे यानी छियानवे सौ पंचानवे फॉर्म अप्लाई हुआ है। 570 लोग यहाँ पे सीबीटी टू को देने वाले हैं और आज के डेट के अनुसार से पर सीट कंपटीशन 17 है, ठीक है। एक सीट पे 17 लोग यहाँ पे फाइट कर रहे हैं। बाकी आप खुद समझदार हो दोस्तों, आपको ये भली भांति पति पता होना चाहिए कि भाई जिस जोन के अंदर पर सीट कंपटीशन जितना अधिक होगा उस जोन का कट ऑफ भी उतना अधिक जाएगा। हालांकि सब कुछ इस पे ही मैटर नहीं करता है, क्वालिटी ऑफ स्टूडेंट के ऊपर भी मैटर करता है कि किस जोन में कितने क्वालिटी ऑफ स्टूडेंट हैं, क्योंकि कट ऑफ बढ़ाने का जो मेन रोल होता है वो उन्हीं का होता है, ठीक है। फिर भी एक औसतन आप समझ सकते हो कि जिस जोन में ज़्यादा फॉर्म गिरे होंगे उस जोन का कट ऑफ जो है वो अधिक जाने की संभावना बनी रहती है और ये देखने को मिला भी है, ठीक है। अब देखिए जम्मू श्रीनगर जोन की बात की जाए तो जम्मू श्रीनगर जोन में अगर देखें यहाँ पे तो यहाँ पे दोस्तों टोटल चौदह हज़ार तीन सौ सड़सठ फॉर्म अप्लाई हो चुका है। सीबीटी टू के लिए पाँच सौ पचासी लोग यहाँ पे जाने वाले हैं और आज के डेट के अनुसार से जो पर सीट कंपटीशन है वो 25 है, ठीक है। सीबीटी टू के लिए पर सीट कंपटीशन 25 मैं बता रहा हूँ भाई, सीबीटी वन के लिए नहीं, सीबीटी वन <clears throat> माफ़ कीजिएगा दोस्तों, सीबीटी वन के लिए ये कंपटीशन है 25, बाकी तो फिर भाई सीबीटी टू के बाद फाइनल रिजल्ट के लिए तो पर सीट कंपटीशन सब जोन का 15 ही रहेगा, ठीक है, क्योंकि 15 गुना कैंडिडेट का सिलेक्शन होगा। अब भाई गोरखपुर की बात की जाए तो आज के डेट के अकॉर्डिंग जो है फॉर्म फिलअप हुआ है सोलह हज़ार अड़सठ, ठीक है। यहाँ पे आप देख भी पा रहे होंगे सोलह हज़ार अड़सठ फॉर्म अप्लाई हुआ है, 645 लोग सीबीटी टू में अपीयर होंगे। आज के डेट के अनुसार दोस्तों पर सीट कंपटीशन यहाँ पे 25 है, ठीक है। तो ये सब जो है डेंजर जोन के अंदर आप इसे रख सकते हो, ठीक है। अगला जो है जोन दोस्तों आप देख पा रहे होंगे, अगला जो जोन है यहाँ पे सदर्न रेलवे का है चेन्नई जोन, ठीक है। चेन्नई जोन में 148 सीट है दोस्तों और यहाँ पे तैंतालीस हज़ार चार सौ छियासठ फॉर्म आ चुका है। 2220 लोग सीबीटी टू में अपीयर होंगे और आज के डेट के अनुसार जो पर सीट कंपटीशन है वो 20 है, ठीक है। तो भाई आप ये देख सकते हो, आसानी से आप इसे समझ भी सकते हो, ठीक है।
अगला जो जोन मैं आपको दिखाना चाहूँगा मेरे भाई, अगला जो जोन है चंडीगढ़ जोन है। चंडीगढ़ जोन की बात की जाए तो इक्कीस हज़ार दो सौ तिरानवे फॉर्म अप्लाई हुआ है। 990 लोग जो है वो सी बी टी टू में अपीयर होने वाले हैं और आज के डेट के अनुसार से जो पर सीट कंपटीशन है वो 22 है। यहाँ पे टोटल जो आ, सीट है दोस्तों वो छियासठ है, ठीक है। तो इसे आप देख सकते हो। अगला जो जोन है दोस्तों वो आपका अजमेर जोन है। अजमेर जोन के अंदर चवालीस हज़ार चार सौ एक लोग जो है वो अप्लाई कर चुके हैं, चौंतीस सौ बीस सी बी टी टू में देने वाले हैं, मतलब जाने वाले हैं। और आज के डेट के अनुसार पर सीट कंपटीशन देखें तो तेरह है। तो ये सेफ जोन के अंतर्गत आप कंसीडर कर सकते हो दोस्तों, इसमें आप अपना फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। ये अभी भी सेफ है। अगला जो जोन है मेरे भाई वो प्रयागराज जोन है, ठीक है। प्रयागराज जोन की बात की जाए तो आ, यहाँ पे देखिए छियासठ हज़ार पाँच सौ अट्ठासी, छियासठ हज़ार पाँच सौ अट्ठासी टोटल फॉर्म गिरा है भाई और बयालीस सौ नब्बे लोग सी बी टी टू में जाने वाले हैं, ठीक है। तो आज के डेट के अनुसार से पर सीट कंपटीशन टोटल सोलह है। देखिए दोस्तों, अभी तक मैंने आपको टोटल 11 जोन का कंप्लीट एनालिसिस बताया, जिसमें से टोटल सी बी टी टू में कितने लोग जाएंगे, आज के डेट के अनुसार से कितना फॉर्म गिरा है और सी बी टी टू में कितने लोग अपीयर होंगे और पर सीट कंपटीशन कितना है और कौन सा जोन सेफ है, ये मैंने आपको बताने का प्रयास किया है, ठीक है। टोटल 11 जोन है मेरे भाई और अभी जो है अभी भी 10 जोन ऐसे हैं जिनका मैंने आपको डेटा नहीं दिया है, ठीक है। 21 जोन में से 11 को बता दिया, 10 जोन को मैंने नहीं बताया है, ठीक है। तो जैसे ही 10 जोन का डेटा मेरे पास एग्जैक्टली टोटल जो डेटा है, सही डेटा अगर उपलब्ध हो जाता है तो तुरंत मैं आपको आज ही जो है वो वीडियो के माध्यम से उपलब्ध करवा दूंगा। मेरे भाई आप में से कोई अगर अभी फॉर्म अप्लाई किए हुए हैं तो मैंने आपको यहाँ पे ईमेल आईडी मैं आपको दे दे रहा हूँ दोस्तों, इस पे आप अपना जो डिटेल्स है आ, भेज सकते हैं, खास करके अपना रजिस्ट्रेशन नंबर को भेज सकते हैं। बाकी डिटेल्स को तो मैं ऐसे ही हाइड कर दूंगा, आपकी प्राइवेसी बचाए बचाए रखूंगा, ऐसा नहीं कि आपकी जानकारी को मैं सबके साथ शेयर करूंगा, ठीक है। तो मेरे भाई आप जो है इस मेल पे एक बार भेज सकते हैं अपना डिटेल्स को, रजिस्ट्रेशन नंबर को, Pawan Kumar J nine eight five five at the rate Gmail dot com, ठीक है। इस पर आप एक बार भेज सकते हैं, ठीक है। बाकी दोस्तों आज ही मैं एक वीडियो और आपके लिए लाऊंगा जिसके अंदर आज जो भी 10 जोन बचा हुआ है, ठीक है, वो 10 जोन का भी मैं आपको कंप्लीट एनालिसिस, जैसे पर सीट कंपटीशन कितना है, कितने लोग सी बी टी टू में अपीयर होंगे, सारा कुछ एनालिसिस करके मैं आपके सामने पेश करूंगा। तो वो वीडियो का आप इंतज़ार करें। बाकी दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।